हेलो एवरीवन, हितेश here. तो वे थोड़ी सी ख़राब है, इसलिए ख़राब आवाज़ से काम चलाना पड़ेगा। तो आज हम बात करने जा रहे हैं लोकी के सीजन टू एंड एपिसोड फिफ्थ के बारे में। चार तक एक्सप्लेन कर चुका हूँ, देख लेना। तो बात ऐसी है कि लास्ट एपिसोड के अंदर ऑल थिंग्स वर वैनिश्ड, यानी कि एक बड़ा धमाका होने वाला था और सभी ने अपने आंखों के सामने, मतलब ऑलमोस्ट एक मौत का मंजर था जिसे देखकर हर किसी के पैरों तले ज़मीन खिसक चुकी थी। और यहीं से इस एपिसोड की शुरुआत होती है, जहाँ पर हम लोग अगेन लोकी को देख पाते हैं। और अगर इस सीन को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो टेम्पोरल लूम अगेन रीबिल्ड होने लगता है, यानी कि जो शाश्वत समय रेखाएं हैं वो वापस से एक साथ जुड़ने लगती है। मगर हैरानी की बात यह थी कि इस वक्त यहाँ पर कोई भी नहीं था, यानी कि टीवीए पूरी तरीके से सुनसान था। उसके जो भी दोस्त वगैरह थे, यानी कि K C, O B, B fifteen, Hunter, D ninety, General Dox वगैरह कोई भी नहीं था यहाँ पे। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात ये थी कि पहले लोकी के अंदर जो टाइम स्लिपिंग वाली प्रॉब्लम थी, जिसे कि बड़ी मेहनतों के बाद में उसने सही किया था, अब वो वापस आ चुकी थी। और इस प्रॉब्लम का एक डायरेक्ट नमूना हम यहाँ पर भी देख सकते हैं कि वो खुद ही को, यानी कि अपने ही पास्ट वाले वेरिएंट को अपने सामने देख पाता है। और सेम चीज़ रिपीट भी हो जाती है, जहाँ पर यही चीज़ दूसरे एंगल से हमें दिखाई पड़ती है। और यहाँ होने लग जाता है टीवीए का स्पैगेटिफिकेशन, यानी कि सारी चीज़ें वही नूडल्स की तरफ बिखरनी चालू हो जाती है और सारी की सारी टाइमलाइंस वगैरह सब बर्बाद होने लगती है। और पर्सनली कहूँ तो अभी तक लोकी में जितने भी एपिसोड्स आए थे, हाँ नंबर वन वाला तो टॉप था ही, लेकिन ये वाला भी कुछ कम नहीं था, क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे जितने भी टीवी के अंदर काम करने वाले वेरिएंट्स थे उनकी पास्ट लाइफ को दिखाया गया था कि आखिर वो लोग कौन थे, क्या थे और क्या कर रहे थे। जिसके अंदर नंबर वन पर आता है केसी। हमें वक्त दिखाया जाता है 1962 का। ये भी एक सेक्रेट टाइमलाइन होती है, या फिर इसे एक ब्रांच टाइमलाइन भी कह सकते हैं। जगह होती है सैन फ्रांसिस्को, कैलिफोर्निया। यहाँ पर हम अल्काट्राज नाम की एक जेल को देख पाते हैं। मनी हाइस्ट में भी एक टास्क का नाम अल्काट्राज रखा गया था, क्योंकि उसमें भी प्रोफेसर के थ्रू जितनी भी पूरी टीम थी, यानी कि टोक्यो, डेनवर, मॉस्को, ये ज़मीन में खड्डा खोद के निकल करके भाग जाते हैं। तो यहाँ पर केसी भी, जिसका नाम इस वक्त फ्रैंक मॉरिस होता है, वो अपने दोस्तों के साथ इस जेल में खड्डा खोद कर यहाँ से निकलने की कोशिश करता है और तभी यहाँ पर लोकी पहुँचता है। बट अगेन उसकी टाइम स्लिपिंग वाली प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। वो वहाँ से गायब होकर फिर अपने मैकडोनल्ड्स वाली जगह पर पहुँच जाता है, फिर अगेन टीवी में पहुँच जाता है और फिर पहुँचता है 2012 न्यूयॉर्क में, जहाँ पर उसकी मुलाकात होती है हंटर बी फिफ्टीन से, जो कि अपनी नॉर्मल जिंदगी में एक डॉक्टर होती है। वो उससे कुछ कह पाता, बट अगेन टाइम स्लिपिंग वाली प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, जिसके बाद वो पहुंचता है 2022 वाली ब्रांच टाइमलाइन में और यहाँ पर जगह दिखाई जाती है क्लीवलैंड, ओहायो। हम यहाँ पर मोबियस को देख पाते हैं, जिसका पुराना ही सपना था कि वो जेट स्की पर जाए, घूमे, तो अपनी प्रेजेंट लाइफ में वो यही कर रहा होता है। और यहाँ इसका नाम होता है डॉन। मोबियस यानी कि डॉन को लगने लगता है कि लोकी यहाँ पर एक जेट स्की खरीदने के लिए आया है, मगर वो उससे कुछ कहता, अगेन वहां से वो उड़नछू हो जाता है और फिर पहुंचता है 1994 फोर में। ये भी एक ब्रांच टाइमलाइन होती है और इस बार जगह थी पेसाडेना, कैलिफोर्निया। हम यहाँ पर ओबी यानी कि ओरोबोरस को देख पाते हैं। ये अपनी पुरानी वाली लाइफ में भी एक साइंटिस्ट, एक राइटर वगैरह था। इस बार ये एक लाइब्रेरी से एक बुक खरीदने के लिए आया था जिसके कम एडिशंस ही बचे थे। तो लाइब्रेरियन कहती है कि इसकी एंट्री तो हमारी लाइब्रेरी में है ही नहीं, लगता है पहले एंट्री करनी पड़ेगी। तो वो कहता है कि भाई मैं आपको कैश दे देता हूँ। लेकिन जैसे ही लाइब्रेरियन उसकी बुक को खोल कर देखती है तो उसे पता चलता है कि ये तो खुद की बुक्स खुद ही खरीद रहा है। इस वक्त साइंस फिक्शन की बुक्स वगैरह ज़्यादा चला नहीं करती थी, लड़कों को लड़कियों को रोमांस वाली ज़्यादा ही पसंद आया करती थी, इसीलिए उसे उसकी सारी किताबें देकर वहाँ से भगा दिया जाता है। जहाँ पर हम औरोबोरोस का एक वर्किंग प्लेस देख पाते हैं और ये हूबहू उसके टीवीए वाले वर्किंग प्लेस से मैच करता है। तब यहाँ पर हमारे Loki महाराज प्रकट हो जाते हैं, जिसे ओबी खुद अपनी आंखों से देखता है। अब एक तरीके से तो एक साइंटिस्ट के लिए ये होना नामुमकिन सा था, मगर हो चुका है तो यानी कि मुमकिन भी है। जिसके बाद Loki उसको पूरा कॉन्सेप्ट समझाता है कि भैया हम टीवीए के लोग हैं, वहीं पर काम किया करते थे, मगर टेम्परल लूम के लोड की वजह से सब कुछ बर्बाद हो गया, मगर मैं बच गया क्योंकि मेरे पास में टाइम स्लिपिंग वाली इश्यूज क्रिएट हो रहे थे और उसी वजह से मैं अभी भी इस टाइम स्लिपिंग की मदद से तुम तक पहुंचा हूं। जिस पर ओबी का कहना है कि अगर तुम्हें ठीक करना है तो टाइम पैड बनाना होगा या फिर तुम्हें अपनी शक्तियों पर काबू पाना होगा, तुम ट्राई करके देखो। तो वहां पर Loki अपने दोनों हाथ खोलकर ऐसे पावर्स को जनरेट करने की कोशिश करता है, मतलब यहाँ से वहां टेलीपोर्ट होने की। अगर आपने सीजन वन देखा होगा तो उसके भी फर्स्ट एपिसोड में Loki the god of mischief ने भी खुद की पावर्स को बुलाने के लिए ऐसा ही किया था, लेकिन टीवी में कोई पावर्स काम करती नहीं थी, इसलिए तभी बेचारे कुछ नहीं हुआ। और यहाँ पर उसका अपनी पावर्स पर कंट्रोल ना होने की वजह से इस बार भी कुछ नहीं होता। खैर दोनों के लिए ये सिचुएशन ऑलमोस्ट डू और डाई वाली थी, क्योंकि अब पता तो था नहीं कि करना क्या है और कैसे है। तभी Loki को याद आता है कि टीवी से जाने से पहले उसने वहाँ की गाइड बुक उठा ली थी और वो आकर उसी बुक को, मतलब औरोबोरस ने ही लिखी थी उस टाइम पर, तो उसे ही वापस दे देता है। जिस पर वो भी कहता है कि ठीक है, मैं कोशिश करे कि कुछ ना कुछ जुगाड़ तो लगा ही लूंगा और तुम्हारी ये टाइम स्लिपिंग वाली प्रॉब्लम से तुम्हें छुटकारा भी दिला दूंगा। मगर जहाँ से तुम आए हो, यानी कि वो वक्त तबाह होने वाला था, टीवी का लास्ट मोमेंट था, अगर तुम वहां से गायब हुए हो तो इसका मतलब तुम्हारे दोस्त भी वहीं पर होंगे। अगर हमें उन सबको बचाना है तो उसी वक्त में ही पहुंचना होगा। लेकिन वहां तक पहुंचा कैसे जाए, उस उस सही वक्त की डायरेक्शन, ईयर, टाइमिंग और सब कुछ परफेक्ट होने के लिए हमें उन सब लोगों का ऑरा लगेगा जब तुम वहां से गायब हुए थे। तो यहाँ पर अब इस बात को सुनकर के Loki अपने सभी दोस्तों को इकट्ठा करना शुरू करता है। सबसे पहले शुरुआत करता है मोबियस से। इस वक्त हम मोबियस की लाइफ को देख पाते हैं जहां उसके दो बच्चे होते हैं और वो अपनी लाइफ से काफी खुश भी होता है। पहले मोबियस को ये लगता है कि Loki यहाँ पर अगेन एक जेट्स की खरीदने के लिए आया है, तो वो उसे अपने गैराज में लेकर जाता है और खुद की दो बेहतरीन वाली जेट्स की दिखाता है। मगर Loki समझाता है कि भैया देखो, मैं जेट्स की वगैरह खरीदने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, तुम मेरे दोस्त हो, टीवी में काम किया करते थे, दुनिया तबाह होने वाली है, अगर तुमने मेरा साथ नहीं दिया तो जिस जिंदगी को तुम अभी जी रहे हो, जिन बच्चों के लिए जी रहे हो, वो भी नहीं बचेंगे, तुम्हें मेरा साथ निभाना होगा। अब मोबियस अपनी लाइफ से खुश था, कहीं जाना नहीं चाहता था, लेकिन जब बच्चों का वास्ता आता है तो वो भी Loki का साथ निभाने के लिए तैयार होकर उसके साथ निकल जाता है। And same goes with बी फिफ्टीन अपना फ्रैंक मॉरिस यानी कि केसी, और अब लास्ट में बारी थी one of the important character of this series called Sylvie. तो यहाँ पर जैसी लोकी सिल्वी से मिलने के लिए जाता है और ये कहता है कि तुम्हें सुनकर हैरानी होगी कि मैं तुम्हारा एक वेरिएंट हूँ, टाइम स्लिप करके यहाँ पर आया हूँ, जिस पर सिल्वी कहती है कि लोकी मुझे सब मालूम है। लोकी कहता है यार तुम्हें मालूम कैसे है, क्योंकि मैं अभी तक जिनके भी पास गया सबकी मेमोरीज वैनिश, मतलब गायब हो चुकी थी, किसी को भी पुराना कुछ भी याद नहीं था, तो तुम्हें सब कुछ याद कैसे है। जहाँ पर सिल्वी बताती है कि हम एक ही वेरिएंट है, हम लोकीज हैं, हमें सब कुछ याद रहता है। अब इवेंचुअली होते भी तो वो गॉड है, मतलब गॉड ऑफ मिसचीफ कह सकते हैं। तो वो सिल्वी से कहता है कि यार चलो मेरे साथ में, क्योंकि हमें टीवीए को बचाना है। तो ये लोग एक बार में बैठे होते हैं जहाँ पर सिल्वी अपनी फेवरेट ड्रिंक बर्बन ऑर्डर करवाती है। बारटेंडर भी कहता है कि yes it's a good choice, और यही बर्बन ड्रिंक सीक्रेट इन्वेजन में अपने निक फ्यूरी की भी फेवरेट थी। मतलब marvel कहीं ना कहीं से छोटे मोटे छोटे मोटे रेफरेंस एक साथ जोड़ ही देती है। तो फाइनली कंक्लूजन में सिल्वी का लोकी से पूछना था कि भाई तुम जाना क्यों चाहते हो, बचाना क्यों चाहते हो, जहाँ पर लोकी कहता है कि मुझे मेरे दोस्त चाहिए। और ये मोमेंट सच में बहुत ज़्यादा सैडली था। मतलब लोकी का एक पास्ट, जब वो एसगार्ड में भी रहता था तभी भी कोई लोग उसके अपने थे नहीं। बेटा वो सौतेला था, भाई से कभी बनती नहीं थी, माँ से कभी प्यार मिला नहीं, दुश्मनों ने उसे मिलकर हैवान बना दिया। तो कुल मिला के उसकी लाइफ जो थी वो बड़ी बेकार सी चल रही थी। मगर अब जब उसके नए दोस्त उसे मिले टीवीए में, तो वो अपने दोस्तों को खोना नहीं चाहता था, एज वेल एज मोबियस यानी कि बेस्ट फ्रेंड और सिल्वी यानी कि गर्लफ्रेंड। तो वो रिक्वेस्ट करने लगता है, जहाँ पर सिल्वी कहती है कि भैया हाथ जोड़ो, आप यहाँ से जा सकते हो, मैं अपनी इस नॉर्मल जिंदगी में खुश हूँ। अब बेचारा हताश होकर लोकी वापस से उसी प्लेस पर आ जाता है और अपने दोस्तों से कहता है कि सब कुछ खत्म हो चुका है। जिन दोस्तों को पाने के लिए मैं टीवी के अंदर बुलाना चाहता था, मगर वो दोस्त ही अगर अपनी नॉर्मल लाइफ में खुश है तो मुझे कोई हक नहीं है कि मैं उनकी जिंदगी उनसे छीनूं। हर कोई सोचता है कि क्या हो गया, प्लान डिसमिस, तुम्ही ने तो हमारे अंदर आस जगाई थी कि हमें टीवी जाकर सब कुछ ठीक करना, और अब तुम ही यहाँ पर आकर सब कुछ खत्म होने के बारे में कह रहे हो। मीनवाइल सिल्वी पहुंचती है एक म्यूजिक स्टोर में। अमेरिका में ऐसा होता है कि आपको जो गाने सुनने हैं आप वहीं पर बैठकर उस सीडी को लगाकर सुनकर उस सीडी को दे भी सकते हो, मतलब किराए पे बढ़िया गाने वाने सुन सकते हो। खैर ये पहले चला करता था, आजकल तो हर किसी के पास मोबाइल है, यूट्यूब जिंदाबाद है। तो गाने सुनते सुनते तभी वहाँ से स्पैगेटिफिकेशन स्टार्ट हो जाता है, मतलब कि सब कुछ धीरे धीरे करके तबाह होने लगता है, क्योंकि ये टाइमलाइन का एंड आ चुका था। तब सिल्वी को समझ में आता है कि उसकी मतलब लोकी की बातें सारी सही थी, मुझे जाकर उसकी हेल्प करनी चाहिए। अब सिल्वी फटाफट से पहुंचती है लोकी के पास में और बोलती है कि अब हम सब कुछ सही कर देंगे। लोकी खुश होता है, उसे देखकर गले भी लगने वाला होता है, लेकिन उसे लगता है कि नहीं फटाफट से अब सबका ऑरा आ चुका है, टाइम पैड को चालू करते हैं और फटाफट से टीवी के टेम्पोरल लूम वाली लोकेशन तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। मगर इतने में ही वो स्पैगेटिफिकेशन यहाँ तक भी पहुंच जाता है और देखते ही देखते उसी की आंखों के सामने उसी की दोस्त एक एक करके नूडल बनने शुरू हो जाते हैं।
Loki अपने हाथों से उन्हें रोकने की कोशिश करता है, पकड़ता है, मगर कोई भी उसके हाथ नहीं आता और सब कुछ एक धूल की तरह वहां से उड़ने लग जाते हैं। इस पर Loki को बहुत गुस्सा आता है और वो दर्द के मारे चिल्लाता है और जैसे ही चिल्लाता है वो दस मिनट पीछे पहुंच जाता है। तो उसको समझ में आता है कि मेरे दर्द ने ही मुझे इस पावर को कंट्रोल करने सिखाया है। तो अगेन वैसा ही ट्राई करता है और इस बार उस इंसिडेंस के बीस मिनट पहले पहुंच जाता है, मतलब जब सिल्वी एंटर करी थी। तो कुल मिला के Loki के पास में अब अपनी टाइम स्लिपिंग वाले इशू को, यानी कि आपदा को अवसर बनाने का मौका आ चुका था, जहां पर इस एपिसोड के एंड में भी वो कहता है कि अब मैं अपनी स्टोरी खुद लिखूंगा। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ ये शानदार एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। हालांकि मैं जानता हूं कि एपिसोड सच में बहुत अच्छा था, बट माइट भी आवाज़ ख़राब होने की वजह से ये एक्सप्लेनेशन इतना ज़्यादा हैपनिंग ना हुआ हो, बट यार काम चला लो, हर रोज़ दिवाली नहीं होती है। तो चलो मिलते हैं गले को ठीक करके, तब तक के लिए कीप वॉचिंग। नेक्स्ट एपिसोड आएगा तब तक गला भी ठीक हो जाएगा। जाते जाते सब्सक्राइब करते जाना यार, क्योंकि सब्सक्राइबर्स और व्यूज़ की बहुत ज़्यादा नीड है इस चैनल पर, और बोलता नहीं हो तो इंस्टाग्राम पर फॉलो भी नहीं करते हो तो वो भी कर ही लेना, क्योंकि I trust on you guys. मिलते हैं अगले वीडियो में।